गुड मॉनिंग इस्टूडेंट्स, क्लास 10 जैसे कि हमारा लेसन नमबर 2, A Letter to God यह चला हुआ था, तो हमने इसमें एक परग्राप पढ़ लिया था, पार्ट 1, फिर पार्ट 2, आफ्टर देट, पार्ट 3 और आज हम जो नेक्स्ट परग्राप पढ़ेंगे, वो पार्ट 4 मे हमारी वीडियो होगी, ठीक है, तो नेक्स्ट जो हमारा परग्राप है, यह सो आता है, in order to seek the writer's faith in God, इस्वर में लेखक के विश्वास को देखते हुए, the postmaster came up with an idea, डाकिया के दिमाग में एक विचार आया, answer the letter के पत्र का उत्तर दिया जाए, बट लेकिन, when जब he opened it, उसने इसे खोला, it was evident, तो यह इस पस्टवा, that key, to answer it, इसका उत्तर देने के लिए, he needed something more than goodwill, उसे भलाई, ink, श्याही, end paper और कागज के अतरिक्त, किसी ओर चीज की भी आविश्यक्ता थी, बट लेकिन, he stuck to his resolution, वह अपने निर्ने पर अडिग रहा, he asked for money from his employees, उसने अपने कर्मचारियों से कुछ धन के लिए पूछा, he himself gave part of his salary, उसने स्वयम अपने वेतन का कुछ भाग दिया, and or several friends of his, उसके अधिकांस मित्र वर अपलाईजड, to give something for an act of charity, दया के इस कारिये के लिए कुछ ना कुछ देने के लिए बाध्या हो गए, it was impossible for him to gather the 100 पिसोज, उसके लिए 100 पिसोज, इखटा करना संभव नहीं था, या संभव था, so इसलिए he was able to send the farmer only a little more than half, वह किसान को आधे से कुछ अधिक पैसे ही या धन भेजने में योग्य रहा, he put the money in an envelope, उसने धन को एक लिफापे में डाला, addressed to lancho और उसे lancho के पते पर भेज दिया, and with them, और उसके साथ a letter containing only a single word as a signature, signature के रूप, यनि sign के रूप में एक, किवल एक सब्द लिखते हुए, God iswar, एक पत्र को डाल दिया, या पत्र पर उसने किवल एक सिंगल सब्द लिखा, God iswar, The following Sunday, अगले रविवार, lancho के में बिट अरलियर, the unusual to ask, lancho, अपने सामन्य दिन के पेक्षा, ओ रजिक जल्दी आगया, to ask और पुछा, if there was a letter for him, कि क्या उसके लिए कोई पत्र आया है, it was the postman himself, यह स्वेम, postmaster ही थे, who handed the letter to him, जिन्होंने उसके हाथ में पत्र को सौप दिया, वाइल जबकी, the postman यह है, डाकिया ही था, जिसने स्वेम, उसके हाथों में पत्र को सौप दिया, वाइल जबकी, the postmaster experience, the content of a man, postmaster, एक मनुष्य को, संतुष्ट होते हुए, who has performed a good deed, looked on from the doorway of his office, अपने दफ्तर के दरवाजे पर बैठ कर, अपने दफ्तर के दरवाजे पर बैठ कर उसे देख रहा था, लेंचो, शोड नॉड दा, slightest surprise, on seeing the money, लेंचो को, धन को देख कर, बहुत अधिक, आस्चरिय नहीं हुआ, such was his confidence, ऐसा उसका विश्वास था, बट लेकिन, he became angry, वह क्रोधित हो गया, वहन जब, he counted the money, उसने धन को गिना, God could not have made a mistake, nor could, he has denied लेंचो, इस वर, कोई गलती नहीं कर सकते हैं, nor could he has denied, और नहीं वह, हैं, लेंचो को धन देने के लिए, मना कर सकते हैं, what he had requested, जो उसने प्रार्थना की थी, what he had requested, जो उसने प्रार्थना की थी, immediately, तुरंत ही, लेंचो, वेंट अप to the window, लेंचो, खिड की पर आया, to ask for paper and ink, paper, any कागज और शाहें के लिए पूछने, on the public writing table, सारजनिक लिखने वाली मेज पर, he started to write, उसने लिखना सुरू कर दिया, with much wrinkling of his brow, अपने भों को सिकोडते हुए, या उसके अपने विचारों को प्रिकट किया या उसके अपने विचार प्रिकट करने पड़े, वेन जब ही फिनिस्ट उसने पत्र लिख लिया, he went to the window to buy a stamp, तो वेह इस्टांप खरीदने के लिए या टिकेट खरीदने के लिए खिड़की पर गया, वेच जिसको ही लिख्ड उसने चाटा, and then तब affixed to the envelope with a blow of his fist, अपनी मुठ़्ी से एक वार करते हुए लिखापे पर चिपका दिया, या अपनी मुठ़्ी के दवाब से लिखापे पर चिपका दिया, the moment उसी च्छन that the letter fell into the mailbox, जैसे ही उसने पत्र को डाक पेटी में ढाला, the postmaster, तो postmaster went to open it, इसे खोलने के लिए आ गया, इट सेड, उसने कहा, यनि पत्र ने, या उसमें लिखा था, God is worth of the money, जो धन that I asked for, मैंने मांगा था, only 70 pesos reached me, उसमें से मेरे पास केवल 70 पैसे पीसोज ही पहुँचे हैं, send me the rest, मुझे, सेज धनरासी, भेज दीजिए, सेज क्योंकि, I need it very much, मुझे इसकी बहुत अधिक आवशकता है, बट लेकिन, do not send it to me through the mail, इसे डाग के द्वारा मत भेजना, बिकोज क्योंकि the post office, employees, डाग घर के करमचारी, are a bunch of crooks, बेइमानों का एक जुंड है, लेंचो, लेंचो, तो यहां तक आपको ये हिंदीज की complete करनी है, और lesson no.2 आपका complete हो गया है, उसके बाए next lesson, next video में, ठीक है? यहाए, बभाए.